Hello everyone, this is Purwa और ये वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है जो लोग marwaricollege intermediate का form का वेट कर रहे थे। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ कि आपका fee स्ट्रक्चर क्या है, साथ ही आपको घर बैठे ही फ़ोन से यहाँ का form के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हो, कैसे कैसे भर सकते हो और डिटेल्स वगैरह और क्या गलतियाँ आपको नहीं करनी। ओके, तो देखो सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पर जाना है। गूगल पर जाकर सर्च करना है marwaricollege R N C dot com. Okay, इसको आप लोग सर्च कीजिएगा। सर्च करने के बाद आपके सामने जो पेज खुलेगा वो कुछ ऐसा खुलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको इस पेज में देखिए स्टार्टिंग में ही आपका यहाँ पर कुछ कुछ नोटिस इंपॉर्टेंट वगैरह है वो पढ़ लीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपका यहाँ पर शो हो रहा है कि eleventh class admission form apply start from twenty five six two thousand twenty two for both boys and girls. यहाँ का form जो है आपका कुछ दिन पहले ही आ चुका है, बाकी लास्ट डेट अभी आपका टेंथ जुलाई तक है। तो आपको यहाँ पर अप्लाई कैसे करना है वो बताती हूँ। देखिए यहाँ पर आपका अप्लाई ऑनलाइन admission लिखा हुआ है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते ही इधर देखिए आपका कुछ हेल्पिंग नंबर दिया गया है, अगर आपको कुछ प्रॉब्लम हो तो आप लोग यहाँ पर कॉल करके पूछ भी सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए आपका intermediate IA Icom ISc का शो हो रहा है। स्टार्ट डेट आपका 25 जून को ही आपका form आ चुका है। आपका एंड डेट यहाँ पर शो हो रहा है 10 जुलाई और बगल में आपका प्रोस्पेक्टस दिया हुआ है। बाकी आपका जो स्टेप है form भरने का वो पांच प्रोसेस में डिवाइडेड है। फर्स्ट आपको रजिस्ट्रेशन करना है, फोटो अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है, एप्लीकेशन fee पेमेंट करना है, उसका सबमिट एप्लीकेशन, उसका प्रिंट एप्लीकेशन form. ठीक है, बाकी अब सबसे पहले यहाँ पर आपका fee स्ट्रक्चर की मैं बात करती हूँ कि आपका यहाँ पर fee कितना लग रहा है। तो देखो सबसे पहले intermediate में साइंस वालों के लिए मैं बताऊं कि साइंस वालों का यहाँ पर तीन हज़ार पाँच सौ साठ रुपये लग रहा है। वहीं इधर intermediate में कॉमर्स वालों का Icom का यहाँ पर आपका तीन हज़ार चालीस रुपये लग रहा है, विथ प्रैक्टिकल, विदाउट प्रैक्टिकल में आपका दो हज़ार चार सौ चालीस ही लग रहा है। इसके बाद IA with practical arts वालों का दो हज़ार नौ सौ साठ लग रहा है और IA विदाउट प्रैक्टिकल आपका दो हज़ार चार सौ चालीस लग रहा है, यानी कि लगभग आपका तीन से साढ़े तीन हज़ार में यहाँ पर admission हो जा रहा है। ठीक है, बाकी जिनके पास अगर माइग्रेशन नहीं होगा टेंथ का उनका दो सौ एक्स्ट्रा लगेगा। तो ये तो आपका fee स्ट्रक्चर का बात हुआ। अब चलिए अब आपको बताते हैं कि आपको form कैसे अप्लाई करना है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन शो हो रहा है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर जाकर क्लिक करना है। अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है ऐसा पेज खुलेगा। इसे थोड़ा स्क्रॉल कीजिएगा। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर शो होगा, आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। ठीक है, रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद अगेन आपके सामने ऐसा पेज आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखिए आपका बेसिक डिटेल्स मांगा जा रहा है, अपना नाम लिखिएगा, डेट ऑफ बर्थ लिखिएगा, कोर्स सेलेक्ट कीजिएगा, इंस्टीट्यूट का नाम जिस कॉलेज से आप पहले पढ़े हैं स्कूल से, अपना ईमेल आईडी डालिएगा, फ़ोन नंबर डालिएगा, क्रिएट पासवर्ड कीजिएगा और पासवर्ड क्रिएट करके सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद आपका ईमेल आईडी आपका यूज़र आईडी होगा और आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया होगा वो आपका पासवर्ड होगा, ठीक है।
उसके बाद देखो सारा डिटेल्स आप डालने के बाद लास्ट में आपको यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपको फिर से जो है यहाँ पर लॉगिन करना है, ठीक है। तो लॉगिन में आप अपना ईमेल आईडी डालिएगा, पासवर्ड जो आपने सेट करा था वो डालिएगा, वो डालकर आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपको अब जो करना है वो सिंपल स्टेप्स है। देखिए आप अपना एक फ़ोटो अपने पास रखिएगा और सिग्नेचर, ठीक है, सिग्नेचर ब्लू या ब्लैक पेन से उसे आप स्कैन करके यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा जहाँ पर आपसे मांगा जाएगा। उसके बाद फिर आपका नेक्स्ट आपका एप्लीकेशन फ़ी पेमेंट होगा। फ़ी पेमेंट 500 या फिर 600 होगा, जो भी होगा आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा ताकि सभी को पता चल जाए। उसके बाद आपका सबमिट एप्लीकेशन है जिसमें आपसे आपका बेसिक इन्फॉर्मेशन मांगा जाएगा, आपका नाम, father's name, address, date of birth, आपका मार्क्स कितना आया था, आप कौन से बोर्ड से पढ़े हो वगैरह वगैरह। तो वो सब डाल के लास्ट में फिर जब आप फ़ी पेमेंट कर लोगे तो उसके बाद फिर आपको वहाँ का रिसिप्ट जो है डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। देखो आप जो भी बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोग से मांगा जाएगा, आप लोग पढ़े लिखे हो, आराम से फिल करते जाओगे, कुछ दिक्कत नहीं है, बस सिंपल था, पहले रजिस्टर करना है, फिर फ़ी पेमेंट करना है, लॉगिन करके, ठीक है। तो fee स्ट्रक्चर मैंने बता दिया, और कुछ दिक्कत हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। बाकी साइट पर आपका ढेर सारा नंबर दिया गया है, आप लोग हेल्प के लिए वो सारे नंबर्स पर कॉल करके पूछ सकते हो। Okay, thank you.